अंधभक्ति चाहे विचारों की हो, चाहे व्यक्तियों की हो, दोनों बराबर की नीचे गिराने वाली भक्तियाँ हैं, चाहे विचारों की चाहे व्यक्तियों की। अंधभक्ति अंधभक्ति है। इसी प्रकार अंधभक्ति चाहे संप्रदायों की हो, मजहबों की हो, जिनको हम भ्रमवश धर्म भी कहते हैं, मूलतः वे संप्रदाय, मजहब और पंथ हैं, तो चाहे उनकी अंधभक्ति हो या राजनीति की अंधभक्ति हो, दोनों प्रकार की अंधभक्तियाँ बुरी है। व्यक्ति को, समाज को नीचे ले जाती है। भक्ति या आस्था चाहे विचार की हो चाहे व्यक्ति की हो, वो बहुत सोच समझ करके की जानी चाहिए। पूरी बौद्धिक विवेचना के बाद, पूरे तर्कपूर्ण सोच के बाद जो भक्ति होती है वही सच्ची भक्ति होती है। वो अंधभक्ति से हट कर होती है। अगर अपने परिवार को, समाज को ऊपर ले जाना है तो आपको, हमको, इसको, उसको, सबको इस अंधभक्ति के रूपी जहर से बचना होगा। ये इक्कीसवीं सदी विज्ञान की सदी है, वैज्ञानिक सोच की सदी है, तर्कपूर्ण सोच की सदी है। यहाँ अंधभक्ति के लिए कोई स्थान नहीं होना चाहिए। इसी प्रकार का आह्वान हर व्यक्ति को एक दूसरे से करना चाहिए और अपने आप से करना चाहिए। उसके अंदर तर्कपूर्ण सोच ही उसको मनुष्य बनाती है। उसको Logic के साथ किसी बात को सोचना चाहिए। कुछ लालचवश या भ्रमवश जो भक्ति की जाती है वो भक्ति नहीं है, वो स्वार्थ है। भक्ति शब्द को वर्तमान युग में बहुत ही बुरा कर दिया गया है।
अब सोशल मीडिया में बार-बार आप पढ़ते हैं, बार-बार सुनते हैं कि वो सब अंधभक्त हैं। कोई किसी का अंधभक्त है, कोई किसी का अंधभक्त। इधर राजनीति में अंधभक्तों की संख्या बहुत बढ़ गई है, दुनिया की राजनीति में, हर देश में। ऐसा क्यों है? कुछ स्वार्थवश है, कुछ लालचवश है, लेकिन अधिकांश में ये भ्रमवश, जिसको सत्य समझते हैं, वो सत्य न हो करके असत्य होता है और उस भ्रम में वो भक्ति कर बैठते हैं। अब इस भक्ति को भक्ति कहा जाए, आस्था कहा जाए, या क्या कहा जाए, ये उसको खुद को सोचना चाहिए जो भक्ति रस में डूबा हुआ है। क्योंकि सारे रसों से ये जो भक्ति रस है ये बड़ा खतरनाक होता है। आपके अंदर की सारे अन्य रसों को छीन लेता है, कुछ नहीं दिखाई देता। भक्ति अपने आराध्य के प्रति इतनी निष्ठा पैदा कर देती है कि वो नहीं सोचता है कि जिस पर वो भक्ति कर रहा है, जिसका वो भक्त है, उसका आराध्य कैसा है। और तभी धर्म के क्षेत्र में हुआ, मजहबों संप्रदायों के क्षेत्र में हुआ, लोग आचार्य बन गए, लोग संत बन गए, लोग स्वामी बन गए और ऐसे ऐसे प्रवचन कर बैठे और करते रहे हैं, कर रहे हैं, जिनसे अंधभक्तों की फौज खड़ी हो गई। और वो फौज खड़ी करने में उनको आनंद मिला। वो भक्त बाद में पछताता है जब उसके काले चिट्ठे खुलते हैं, उसके आराध्य के सच्चे चरित्र उजागर होते हैं, तब उसके भक्त भटकते हैं, परेशान होते हैं और अपने को धिक्कारते हैं। काश वे पहले ही समझदारी से काम लेते, समझते कि कहीं ऐसी आस्था तो नहीं करते हैं, ऐसी भक्ति तो नहीं करते हैं जहां हम आंख बंद करके वो मान लेते हैं जो सामने वाला कह रहा है। मैं बार बार कहता हूँ कि जो मैं कहता हूँ या कोई भी व्यक्ति कहता है, उसको हूबहू तुरंत मान मत लो। आप अपनी सामान्य बुद्धि का प्रयोग करें और अपनी सामान्य बुद्धि के परीक्षण के बाद अगर आपको लगता है कि नहीं, चलो मान लेते हैं, तर्कपूर्ण लगता है, आपकी बुद्धि के अनुसार उचित लगता है, तो मानिए। लेकिन जल्दबाजी में कोई मान बैठना उपयुक्त नहीं है। यहाँ तक जो शिक्षित व्यक्ति नहीं होता है, पढ़ा लिखा नहीं होता है, वो भी बहुत तर्कपूर्ण प्राणी होता है। शर्त यह है कि वो विचार करे, अपने आप से पूछे, आग को आग समझे, पानी को पानी समझे। अगर आग में उसको भक्ति है तो वो कहे नहीं ये आग नहीं है, ये पानी है। तो आग तो जलाने का काम करेगी और वो जल जाएगा। तो सामान्य जो गुणधर्म होते हैं व्यक्ति के, वस्तु के, उसके आधार पर आपको निर्णय लेना होता है, क्योंकि वस्तुएँ अपना गुण नहीं छोड़ती। ये मनुष्य है जो भांति भांति के आवरण ओढ़ लेता है, भीषण अवगुण भरे होंगे और वो दिखावा करेगा कि वो उसके सद्गुण है। इन माया जालों में फंसकर, और विशेषकर जो सज्जन व्यक्ति होते हैं, आस्थावान होते हैं, भक्ति प्रधान व्यक्तित्व होते हैं, वे फंस जाते हैं, चाहे उनके राजनैतिक आराध्य हो, चाहे धार्मिक आराध्य हो, उन सब के चक्कर में वो फंस जाते हैं। इससे आपको निकलना होगा, अपने आप को जागरूक करना होगा। और जब ये तभी संभव होगा जब आपके मन में एक ऊर्जा पैदा हो, ताकत पैदा हो कि आप चिंतनशील प्राणी हैं, आपके अंदर वो ऊर्जा विद्यमान है जो परमात्मा ने दी है, और जैसा दूसरे लोगों में वो विद्यमान है तो वो ऊर्जा आप में भी विद्यमान है।
बेकार में आप दूसरों पर आस्था बस इतनी भक्ति कर बैठे कि नहीं, वो तो बहुत आपसे श्रेष्ठ है। ये सोच गलत है। आपने इसका मतलब अपने अंदर झांका नहीं, आपने अपना परीक्षण नहीं किया है। अगर आप अपना परीक्षण करें, अपनी कर्मेंद्रियों को देखें, अपनी ज्ञानेंद्रियों को देखें, तो वहां पर असीम ऊर्जा है। आप देखें तो आप तो बाहर भटकते रहते, बाहर के सहारे चाहते हैं, अंदर सहारे की तलाश तो आप करते ही नहीं। करिए और विश्वास मानिए कि अगर आपने अंदर तलाश जारी कर दी तो जो अंधभक्ति है वो छूट जाएगी, पाखंड छूट जाएगा, अंधविश्वास छूट जाएगा। और BauddhikAshram में हम यही विज्ञान में धर्म की बात करते हैं। कर्म, ज्ञान, बुद्धि, विज्ञान, यही दर्शन के मूल तत्व है। जो philosophy है वो चाहे आपकी philosophy हो चाहे हमारी philosophy हो, उसका तत्व अनुभूति के साथ बुद्धि का विशेष तत्व है, क्योंकि आपके अंदर वो सर्वोच्च शक्ति विराजमान है। आप बाहर देवी देवताओं के लिए भटकते हैं, सोचते हैं कि शायद वहाँ आपका कल्याण होगा, मानसिक स्थितियाँ बनाते हैं, बार-बार कोई न कोई कर्मकांड करते हैं, उपाय करते हैं कि शायद इससे आपका लाभ होगा। लेकिन कभी ऐसे उपाय करें जिसमें बाहर के कर्मकांडों की आवश्यकता ही न हो। आप ध्यान करें, आप मेडिटेशन करें, आप अंदर की जो भी ताकतें हैं उनको निकालने के जो शारीरिक और मानसिक प्रयत्न हो सकते हैं वो करें। प्रकृति से शिक्षा लें, पुस्तकों से शिक्षा लें, अपने मित्रों बंधु बांधवों से शिक्षा लें। ये ज्ञान ही श्रेष्ठ है, सर्वोच्च है। और ये जो मनुष्य प्रजाति है, ये विकासवाद के सिद्धांत में भी सर्वोच्च विकसित प्रजाति है।
किसी पशु को अंध आस्था करते नहीं देखा होगा कि पशु को देखिए कि वो एक आग के पास बैठा है और आग पर पैर भी रख रहा है और वो सोचेगा कि, कि ये आग हमको जलाएगी नहीं क्योंकि आग पर हमें विश्वास है। प्रकृति में जितने भी प्राणी होते हैं उनके कोई स्कूल नहीं होते, कोई मदरसे नहीं होते, विद्यालय नहीं होते, मगर आप देखेंगे कि जो प्रकृति दत्त उनके अंदर क्षमता है उसके अनुसार वो सही निर्णय लेते हैं। कोई भी गलत चीज़ खा नहीं सकते। आप खा, उनको खाना खिला करके देखिए, उनकी जो घ्राणेंद्रिय है, नाक है, उसके पास जाते ही वो समझ जाएंगे कि भक्ष्य है कि नहीं है, ये खाने योग्य है कि नहीं है, और वो नहीं खाए। हर निर्णय उनका तर्कपूर्ण होता है, उनकी इंद्रियों के अनुसार, समझ के अनुसार होता है। मगर मनुष्य, मनुष्य तो कहेगा हम नदी की पूजा करते हैं, हम नदी की साधना करते हैं, तो हम नदी को ऐसे पार कर दे, डूबेंगे नहीं। ये विश्वास, ये सत्य विश्वास नहीं है, अंधविश्वास है। आप अपनी अंधभक्ति से मुक्ति पाएं और दूसरों को मुक्त करें। धार्मिक अंधभक्तियाँ, मजहबी अंधभक्तियाँ, राजनीतिक अंधभक्तियाँ, व्यक्तिगत अंधभक्तियाँ, ये सारी बुरी हैं। आपको मेरी ओर से शुभकामना भी है कि आप अपने अंदर की ताकत को पहचानें और विश्वास भी है कि आप निश्चित रूप से पहचानें। स्वार्थवश अपनी आंखें बंद कर ली हों तो कुछ समय के लिए, तो तीसरी आंख को खोलेंगे, अपना त्रिनेत्र जागृत करेंगे और क्षणिक लाभ के लिए अंधभक्ति का त्याग करेंगे। एवं अस्तु। नमस्कार।